युबे में विधान सबाद चुनाव से पहले समाजवादी पार्टी में महाभारत छिड़ कई है टिकट बटवारे को लेकर एक बार फिर चाचा और भतीजा आमने सामने आ गए है दरसल रविवार को सीम अखिलेश यादव ने पार्टी सुप्रीमों कुनायम सिंग यादव से मुराकार करके 403 उमिद्वारों की अपनी सूची सौपी है खास बात यह हैं कि सपा प्रदेश अध्यक्ष शिफपाल यादव पहले ही 175 उमिद्वारों की सूची जारी कर चुके हैं दोनों सूचियों में कुछ नाम छोड़ कर बाकी नाम मेल नहीं खा रहे हैं अगिलेश के सूची में अंसारी बंदूओ अतीक एहमद और अमन मडी का नाम शामिल नहीं है वही पार्टी के 345 मंत्रियों के टिकट कार्ट दिये गए हैं इसके मद्दे नजर अगिलेश की लिस्ट चकराफ का कारण बन सकती है इससे पहले शिफपाल यादव ने ट्वीट करके कहा कि सीम का चुनाव विधायक दल ही करेगा और पार्टी में अनुशासन हींता बरदाश्ट नहीं की जाएगी वहीं यूपे सरकार की विवारित मंत्री गायत्री प्रसाद प्रजापती को पार्ठी का राष्ट्र सचीव निउक्त करने को लेकर भी परिवार में टकराफ की स्थिती बनी हुई है आपको याद होगा कि कुछ वक्त पहले मुलायम सिंग यादव और शिफपाल यादव के करीबी माने जाने वाले मंत्री गायत्री प्रसाद प्रजापती को अखिलेश यादव ने कैबिनेट से बरखास्ट कर दिया था लेकिन इसके कुछ दिन बाद ही अखिलेश को अपना फैसला वापस लेना पड़ा और एक बार फिर से गायत्री प्रसाद प्रजापती यूपी सरकार का हिस्सा बनाए गए यूपी में अगले साल फरवरी में विधान जभा की चुनाव होने हैं लेकिन उसते पहले ही परिवार में फिर से टकराफ के सिती बन गई है ऐसे में नेता जी पारिवारिक जगडे को कैसे सुलचाते हैं ये देखना बाकी होगा देखते रहे एडिवे लाइव